ऑडियो चार, पुस्तक, मस्तिष्क प्रत्यक्ष कल्पवृक्ष। लेखक वेदमूर्ति तपोनिष्ठ पंडित श्री राम शर्मा आचार्य जी। अभिशाप भी संभव। स्वतंत्र चिंतन की विशेषता को नियंत्रित करने के उपाय यदि सचमुच हाथ लग जाएँ, तब फिर यह संभव हो सकेगा कि उस विज्ञान का ज्ञाता अपने इच्छित दिशा में गतिशील होने की प्रेरणा अगणित मनुष्यों को दे सके। इस उपलब्धि में जहाँ सुधार की संभावनाएँ हैं, वहाँ यह खतरा भी है कि कोई अधिनायक समस्त प्रजा पर इतनी अपनी इच्छित विचारधारा थोप कर उसे सदा के लिए वशवर्ती बना ले। मनोविज्ञान रसायनों के विशेषज्ञ डॉक्टर स्किनर का कथन है कि वह दिन दूर नहीं जब इस चौदह करोड़ तंत्रिका कोशिकाओं वाले तीन पौंड वज़न की अद्भुत ब्रह्मांड मानवीय मस्तिष्क के दिए हुए एक से एक अद्भुत रहस्य को बहुत कुछ समझ लिया जाएगा और उस पर रसायनों तथा विद्युत धाराओं के प्रयोग द्वारा आधिपत्य स्थापित किया जा सकेगा। यह सफलता अब तक की समस्त वैज्ञानिक उपलब्धियों से बढ़कर होगी, क्योंकि अन्य सफलताएँ तो केवल मनुष्य के लिए सुविधा ही उत्पन्न करती हैं, पर मस्तिष्कीय नियंत्रण से तो अपने आप को ही अभीष्ट स्थिति में बदल लेना संभव हो जाएगा। तब देवता या असुर किसी भी रूप में मनुष्य की सत्ता को बदला जा सकेगा। जर्मनी के मस्तिष्क विद्या विज्ञानी डॉक्टर एलन जैक बसन और उनके सहयोगी मार्क रोजनबर्ग एक प्रयोग कर रहे हैं कि क्या किसी सुविकसित मस्तिष्क की प्रतिभा को स्वल्प विकसित मस्तिष्क में परिवर्तन किया जा सकता है? क्या समर्थ मस्तिष्क का लाभ अल्प विकसित मनुष्य मस्तिष्क को अनुदान के रूप में प्राप्त हो सकता है? शिक्षण की प्रणाली पुरानी है। शिक्षित व्यक्ति अशिक्षित व्यक्ति को पढ़ा लिखा कर सुयोग्य बनाते हैं और मस्तिष्क की क्षमता विकसित करते हैं। विद्यालयों में यही होता चला आया है। चिकित्सा शास्त्री ब्राह्मी, आंवला, शतावर, असगंध, सर्पगंधा आदि औषधियों की सहायता से बुद्धि वृद्धि का उपाय करते हैं। मस्तिष्क रासायनिक तत्वों का सार लेकर इंजेक्शन द्वारा एक जीव से लेकर दूसरे के मस्तिष्क में प्रवेश करने का भी प्रयोग हुआ, पर वह कुछ अधिक सफल न हो सका। अन्य जाति के जीवों का विकसित मस्तिष्क सत्व अन्य जाति के जीवों का शरीर ग्रहण नहीं करता। कई बार तो उल्टी प्रतिक्रिया होने से उल्टी हानि होती है। फिर क्या उपाय किया जाए? उसी जाति के जीव का मस्तिष्क उसी जाति के दूसरे जीव को पहुंचाएँ तो लाभ कुछ नहीं, क्योंकि उसकी संरचना प्राय एक सी ही होती है। मस्तिष्क के तीन मुख्य भाग हैं। एक समस्त क्रियाकलापों का, क्रिया प्रक्रियाओं का संचालक, दूसरा मांसपेशियों का नियंत्रक, तीसरा सांस लेने, भोजन पचाने आदि स्वसंचालित प्रक्रियाओं का विधायक। इन तीनों में वह भाग अधिक महत्वपूर्ण है जो मन और बुद्धि को संभालता है। इसी के विकास को मानसिक विकास माना जाता है। शेष मस्तिष्कीय क्रियाकलाप तो प्राणियों के शरीरों की स्थिति के अनुरूप अपना काम करते ही रहते हैं।
कुछ प्राणियों के मस्तिष्क सुई की नोक जितने छोटे होते हैं, कुछ के बहुत बड़े। व्हेल मछली का मस्तिष्क मनुष्य से भी बड़ा होता है। इतने बड़े शरीर की व्यवस्था बनाए रखने के लिए इतना बड़ा यंत्र होना भी चाहिए, पर उसमें भी बौद्धिक प्रतिभा वाला भाग अविकसित ही होता है। प्राणीशास्त्र विशिष्टन और मनोविज्ञान शोधकर्ता बेलेस को मानसिक विकास की बहुत कुछ संभावना इस बात पर संभव मानते हैं कि अविकसित मस्तिष्क वालों का सानिध्य विकसित मस्तिष्क वालों के साथ रहे। सर्कस के पशुओं के सिखाने में जहाँ सधाने की पद्धति कम कारगर सिद्ध होती है, वहाँ उनका बौद्धिक और भावनात्मक विकास बहुत कुछ पशु शिक्षक की स्थिति से जुड़ा रहता है। समीपता के कारण उनका सोचने का ढंग और भावना बहुत कुछ वैसी ही बनने लगती है। राजाओं, सेनापतियों के घोड़े, हाथी उनका इशारा समझते थे और सम्मान करते थे। बिगड़े हुए हाथी को राजा स्वयं जाकर संभाल लेते थे। राणा प्रताप, नेपोलियन, झांसी की रानी की घोड़े मालिकों के इशारे ही नहीं, उनकी इच्छा को भी समझते थे और उनका पालन करते थे। यह उनके प्रभावशाली व्यक्तित्व का अल्प विकसित बुद्धि वाले घोड़े, हाथी आदि पशुओं पर पड़ा हुआ प्रत्यक्ष प्रभाव था। मस्तिष्क में से एक प्रकार की गंध सरीखी विशेष चेतन क्षमता निरंतर उड़ती रहती है। समीप रहने वाले लोग इस विशेषता से प्रभावित होते हैं। व्यक्तित्व जितना प्रभावशाली होगा, मस्तिष्क जितना विकसित होगा, उसका संपर्क क्षेत्र को प्रभावित करने वाला चुंबक भी उतना ही प्रभावशाली होगा। यदि तीव्र इच्छा और भावना के साथ इस शक्ति को किसी दूसरे की ओर प्रभावित किया जाए तो उसका प्रभाव पड़े बिना नहीं रह सकता। मनस्वी लोगों की समीपता से अल्प बुद्धि वालों का मस्तिष्कीय विकास होने लगता है, भले ही वह मंद गति से क्यों ना हो रहा हो। इस नए वैज्ञानिक अन्वेषण द्वारा मनुष्य को जीवित रोबोट यंत्र मानव बनाया जा सकेगा। वह संचालकों की इच्छानुसार चेतना युक्त रोबोट की भूमिका संपादित करेगा। प्रयोग अभी इस स्थिति में चल रहा है कि मनुष्य के सिर से एक विशेष प्रकार की तारों से युक्त पट्टियाँ बाँध दी जाएँ और व्यक्ति के मस्तिष्क को एक प्रकार से रेडियो सुनते समय काम आने वाले एरियल की तरह बना दिया जाए। ट्रांसमीटर द्वारा फेंकी गई इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव को जिस प्रकार एरियल पकड़ता है और उसे रेडियो पर सुन लिया जाता है, उसी प्रकार वैज्ञानिक केंद्र द्वारा फेंकी गई तरंगों को मस्तिष्क के सिर पर बंधी हुई वह धातु पट्टी पकड़ेगी और उसे मस्तिष्क में प्रवेश कर देगी। बस चिंतन पर वही प्रेषित तरंगें छा जाएँगी और उसे जैसा सोचने के लिए निर्देश दिया गया था, वैसा ही सोचने के लिए विवश करेंगी। मनुष्य की स्वतंत्र चिंतन क्षमता समाप्त हो जाएगी और वह बौद्धिक पराधीनता से पूरी तरह ग्रस्त होकर वही सोचेगा जो उसे सोचने के लिए बाध्य किया गया है।
धातु की पट्टी बंधवाने के झंझट से बचने के लिए एक दूसरा सरल रासायनिक तरीका निकाला जा रहा है। वह है रेडियो तत्वों से प्रभावित औषधियों को मनुष्य के रक्त में मिला देना। इस कार्य के लिए इंजेक्शन लगाकर अथवा मुख के द्वारा खिलाकर उसे खून में घोल दिया जाएगा। अब वह सारा रक्त ही एरियल का काम करेगा और प्रेषित प्रभाव तरंगों को पकड़कर रक्त में समाविष्ट करेगा। यह रक्त मस्तिष्क में पहुँचने पर मनुष्य को उसी प्रकार से सोचने के लिए मजबूर कर देगा जैसा कि रक्त में मिश्रित तरंगें उसे प्रेरणा देंगी। इस अपेक्षाकृत अधिक सरल विधि से वैज्ञानिक साधन किसी भी व्यक्ति को कुछ भी सोचने और कुछ भी करने के लिए पूर्णतया पराधीन बना देंगे। जिस प्रकार अंतरिक्ष यानों का नियंत्रण निर्देशन धरती पर बैठे हुए वैज्ञानिक करते रहे हैं और यान उनके निर्देशानुसार अपनी गतिविधियों में हेर फेर करता रहता है, ठीक उसी प्रकार यह प्रयत्न भी वैज्ञानिक क्षेत्र में आरंभ हो गया है कि मनुष्य के मन मस्तिष्क को भी वैसी ही सूक्ष्म तरंगों द्वारा नियंत्रित किया जाए जैसा रॉकेटों को किया जाता है। शीर्षक, मनस्विता का चमत्कार। यह क्षेत्र मनस्वी महापुरुषों और सदाशयी उच्च उद्देश्यों के प्रति दृढ़ निष्ठावान व्यक्तियों के लिए ही छोड़ दिया जाना चाहिए ताकि इस विज्ञान का सदुपयोग ही हो सके। दुरुपयोग की रत्ती भर संभावना न रहने पाए। प्राचीन काल में मनीषी ऋषियों ने इस तरह के सफल प्रयोग किए थे। उन प्रयोगों का आधार विज्ञान निस्संदेह आज के भौतिक विज्ञान से अलग था। परंतु इस तथ्य को आधुनिक विज्ञानवेत्ता भी स्वीकार कर चुके हैं कि प्राचीन काल में भारत के अध्यात्मवेत्ता किसी समय में इस दिशा में बहुत बड़ी खोज करने और सफलता प्राप्त करने में कृतज्ञ हो चुके हैं। बुद्ध की प्रचंड विचारधारा से अपने समय में लगभग ढाई लाख व्यक्तियों ने अपने विलासी एवं भौतिक महत्वाकांक्षी गतिविधि छोड़कर उस कष्टकर प्रयोजन को अपनाने के लिए खुशी खुशी कदम बढ़ाया, जो प्रचंड मानसिक विद्युत से सुसंपन्न बुद्धि को अभिष्ट था। भगवान राम ने रीछ वानरों को ऐसे कार्य में जुट जाने के लिए भावावेश में संलग्न कर दिया, जिससे किसी लाभ की आशा तो नहीं, उल्टे जीवन संकट स्पष्ट था। भगवान कृष्ण ने महाभारत की भूमिका रची और उसके लिए मनोभूमियाँ उत्तेजित की। पांडव उस तरह की आवश्यकता अनुभव नहीं कर रहे थे और न अर्जुन को उस संग्राम में रुचि थी। तो भी विशिष्ट प्रयोजन को ध्यान में रखते हुए मानसिक क्षमता के धनी कृष्ण ने उस तरह की उत्तेजनात्मक परिस्थितियाँ उत्पन्न कर दी। गोपियों के मन में सरस भावाभिव्यंजनाएँ उत्पन्न करने का सूत्र संचालन कृष्ण ही कर रहे थे। ईसा मसीह, मोहम्मद आदि धार्मिक क्षेत्र के मनस्वी ही थे, जिन्होंने लोगों को अभिष्ट पथ पर चलने के लिए विवश किया। उपदेशक लोग आकर्षक वचन देते रहते हैं, पर उनकी कला की प्रशंसा करने वाले भी उस उपदेश पर चलने को तैयार नहीं होते। इसमें उनके प्रतिपाद्य विषय का दोष नहीं, उस मनोबल की कमी ही कारण है, जिसके बिना सुनने वालों के मस्तिष्क में हलचल उत्पन्न कर सक कर जा सकना संभव न हो सका। नारद जी जैसे मनस्वी ही अपने स्वल्प परामर्श से लोगों की जीवन धारा बदल सकते हैं। वाल्मीकि, ध्रुव, प्रहलाद, सुकन्या आदि कितने ही आदर्शवादी उन्हीं की प्रेरणा भरी प्रकाश किरण पाकर आगे बढ़े थे। समर्थ गुरु रामदास, रामकृष्ण परमहंस, विवेकानंद, गुरु गोविंद सिंह, दयानंद, कबीर आदि मनस्वी महामानवों ने अपने समय के लोगों को उपयोगी प्रेरणाएँ दी हैं और अभिष्ट पथ पर चलाने के लिए साहस उत्पन्न किया है। गांधी जी की प्रेरणा से स्वतंत्रता संग्राम में अगणित व्यक्ति असाधारण त्याग बलिदान करने के लिए किस उत्साह के साथ आगे आए, यह पिछले ही दिनों की घटना है। शक्तिपात इसी स्तर की प्रक्रिया है, जिसमें मानसी विद्युत से सुसंपन्न व्यक्ति का तेजस दूसरे अल्प तेजस व्यक्तियों में प्रवेश करके उन्हें देखते देखते समर्थ बनाकर रख देती है। दीपक से दीपक जलने का, पारस स्पर्श से लोहा का सोना होने का उदाहरण इसी प्रकार के संदर्भों में दिया जाता है। वैज्ञानिक आधार पर मस्तिष्कीय नियंत्रण की प्रक्रिया यदि मनुष्य के हाथ लग गई तो उससे सदा के लिए मानवीय प्रज्ञा को किसी अधिनायकवादी गुट के वशवर्ती हो जाने का खतरा है। अणुशक्ति के विनाशात्मक उपयोग की आशंका इसी कारण है कि उसका स्वामित्व अवांछनीय लोगों के हाथों में चला गया है। यदि वह प्रामाणिक हाथों में सीमित रही होती तो उस वैज्ञानिक उपलब्धि से केवल हित साधन ही होता। मस्तिष्क के नियंत्रण का विज्ञान विकसित होना चाहिए, पर उनका नियंत्रण सनातन महामानव ही कर सके ऐसी व्यवस्था रहनी चाहिए। अच्छा यही है कि इस प्रति स्पर्धा के युग में आत्मविज्ञान विकसित किया जाए और उस विद्या के विज्ञानी इस महाशक्ति के उत्पादन में उपयोग करने की दिशा में पहल करें। एक प्रश्न फिर भी अपने स्थान पर है कि क्या दूरवर्ती लोग बिना किसी तार, रेडियो आदि के केवल मन चेतना के आधार पर परस्पर संबंध स्थापित कर सकते हैं? उनके बीच विचारों का आदान प्रदान हो सकता है? इस प्रश्न को किंवदंतियों पर आधारित नहीं छोड़ा गया है, वरन मनःशास्त्रियों ने इस संदर्भ का को शोध का विषय भी बनाया है। उत्तरी कैरोलिना के ड्यूक विश्वविद्यालय द्वारा डॉक्टर राइन के नेतृत्व में इस विषय पर ढूंढ खोज की गई और कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय के डॉक्टर व्हिटले कैरिंगटन ने इस विषय अन्वेषण को हाथ में लिया। उन्होंने पाया कि यह चेतना एक सीमा तक हर किसी में होती है, पर जो लोग उसे विकसित कर लेते हैं वे अपेक्षाकृत अधिक सफल रहते हैं। किन्हीं को जन्मजात रूप से यह प्राप्त होती रहती है और कुछ साधनाओं द्वारा इसे विकसित कर सकते हैं। प्रेम और घनिष्ठता की स्थिति में यह आदान प्रदान किन्हीं महत्वपूर्ण अवसरों में अनायास ही हो सकता है।
इसमें कोई संदेह नहीं कि मस्तिष्क की क्षमताओं को किसी भी अभिष्ट दिशा में मुड़ा व विकसित किया जा सकता है। इतना ही नहीं, उससे मनोवांछित सफलताएँ और सिद्धियाँ भी प्राप्त की जा सकती हैं। विज्ञान देर सबेर में इस तथ्य से भी साक्षात्कार करेगा ही। अभी तो वह मस्तिष्क का एक चौथाई स्वरूप भी नहीं नहीं समझ पाया है, केवल इसका सात प्रतिशत भाग ही जाना जा सका है। उसके जाने पर भी विज्ञान और वैज्ञानिक हतप्रभ है। मस्तिष्क को विलक्षण और अद्भुत बता रहे हैं। तो पूरा स्वरूप जान लेने के बाद होने वाले आश्चर्य की कोई कल्पना भी नहीं की जा सकती।